हेलो फ्रेंड्स आप सभी का हमारे स्टॉक मार्केट के लाइब सेशन में एक बार फिर से स्वागत है प्लीज जॉइन करें सब के सब वेट करते हैं थोड़ असा और भी लोगों के जॉइन करने का और उसके बाद फिर आम लोग अनलिसिस अपना स्टार्ट करेंगे ओके आकाश ने जॉइन किया है आपका स्वागत है आकाश पिछला जो हमारा सेशन था वो आपने जॉइन किया था तो काफी सारे हम लोग ने स्टॉक्स को देखे है गुड आफटरनून आकाश आपका स्वागत है काफी सारे स्टॉक्स हम लोग पिछले सेशन में हमने कोशिश किया था कवर करने का और अभी जैसा कि आप चार्ट देख रहे हैं मेरे सामने एक चार्ट लास्ट जो सेशन था हमारा कल का उसमें भी मैंने डिसकस किया था वो हमारा ये निफ्टी का चार्ट है राइट जिसमें एक bearish pattern जो हमको बनता हुआ दिखाई दे रहा है राइट राहुल का स्वागत है राहुल रॉक ने जॉइन किया है आपका स्वागत है राहुल हमारे से stock market के live learning session में लेकर कोई भी questions है तो आप पूछ सकते हो तो मैं तब तक और कुछ देखता हूँ तो निफ्टी का यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कि जो हमने last session में डिसकस किया था कि यहाँ पर एक bearish pattern बनता हुआ दिखाई दे रहा है तो इस bearish pattern का नाम क्या है यह तो आप लोग अगर जानते हो तो please इस bearish pattern का नाम बताईए तो hello क्या मेरी आवाज आप लोग को सुनाई दे रही है अगर सुनाई दे रही है तो please yes लिखिए because मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप लोगों को आवाज clear आ रही है तो please एक बार yes लिख दीजिए अगर मेरी voice clear है तो please एक बार yes लिख दीजिए ओके चोटे मोटे लोग ने क्या है yes आवाज clear है thank you thank you अकाश अक्षाय जी का भी स्वागत है राहुल जी का भी स्वागत है और भी कई लोग है जिन्होंने जॉइन किया है वीजी तू जी का स्वागत है thank you thank you for confirming तो ये रहा अभी तो हम लोग और भी कुछ stocks पगर रहा है ये देखते है तो आप लोगों के कोई भी questions है stocks को लेकर या पिछले किसी session को लेकर तो प्लीज एक बार question आप अपना पूछ सकते हो मैं कोशिश करूँगा उसका answer देने का जो भी मुझे market का knowledge है उसके basis पे जो भी सही answer होता है वो मैं आप लोगों को देने का प्रयास करता हूँ तो आपके कोई भी questions है market को लेकर stocks को लेकर जो भी आपके questions हो आप पूछ सकते हो बेजी जग तो यह सादित्य मोरे जी ने जोइन किया है नमन देवडा जी ने जोइन किया आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे सिस्टॉक मार्केट के live learning session पे तो आपके कोई भी questions है तो प्लीज एक बार पूछिए तो आपके कोई भी questions है अदित्य मोरे जी का question है बलराम पूर चिनी लेट सी बलराम पूर चिनी मिल ठीक है तो बलराम पूर चिनी ओके ठीक है बलराम पूर चिनी सबसे पहले हम लोग इसका थोड़ा सा weekly chart बड़े टाइम फ्रेम का चार्ट देख लेते हैं तो यहाँ पर तो trend positive नजर आ रहा है बलराम पूर चिनी का जो जो मतलब mega trend है वो positive है तो वहाँ पर कोई problem नहीं है अच्छा आपने किस level पर किस level पर trade किया था या फिर buying trade initiate किया था यह भी important है आदित्या तो अगर आप सही level पर अपना buying trade initiate किये थे तब कोई problem नहीं है ठीक है तो अभी भी chart में कोई problem नहीं है chart इसका intact है बिलकुल यह stock जो है positive है और इसका आपको simple analysis है 620 यह जो level है जो मैंने mark किया है इसी को आप अपने chart पर mark करके रखें अगर इसके नीचे जाता है price तो आप इसको exit कर लें simple analysis है को यहाँ पर over analysis आपको नहीं करना है किसी भी stock में जब आप analysis करें तो simple analysis करें यानि कि pure I mean जो price action के जो patterns है जो resistance support है उसको आप mark करें breakout को पहचाने stop loss को रखें that's it इतना ही करना है आपको तो यह चीज है तो आप इसको देखें stop loss क्या बनेगा इसका simple है 624 के राउंड तो इसके नीचे जाता है तो वो एक exit का signal होगा तो यह चीज है आप लोगों के और भी कोई questions है तो पूछिए आशीश इस बीच में और भी दो लोग join के हैं Aryan King ने join के आपका स्वागत है और आशीश जी ने भी join किया है आपका भी स्वागत है तो हम लोग ने पिछले जो sessions हैं उसमें काफी सारे stocks discuss किये थे तो एक तो काफी दिन से हम लोग discuss कर रहे हैं वो century ply है तो इसमें भी अभी भी कोई problem नहीं दिखाई देता मुझे इस overall chart structure इस stock का positive दिखाई देता है मुझे एक बार फिर से देख लेते हैं आज तो यहाँ से थोड़ा सा rejection आया है जो यह जो previous resistance candle है बट that's okay कोई problem नहीं है overall chart structure इसका positive है ठीक है अब यहाँ पर stop loss क्या बनेगा stop loss बनेगा यह support का level लगभग यहाँ पर जो support का level आता है 841 के around तो 841 का मेरा क्या होगा यहाँ पर stop loss होगा ठीक तो इसी stop loss के साथ मुझे इस stock में बने रहना चाहिए simple सा analysis है कोई यहाँ पर over analysis मैं नहीं कर रहा हूँ 841 का मैं stop loss रखूँगा in fact थोड़ा सा नीचे रख लूँगा 839 के around 839 का अगर यह जो support line है 840 के around 840 का अगर stop loss यानि कि इसके नीचे अगर closing आ जाता है तो मैं अपना जो भी loss होगा वो लेकर निकल जाओंगो यहाँ कि simple सा यह rule होना चाहिए जो आप follow कर सकते support पे आप अपना stop loss रखें and उसको जाने दे जहां तक जा रहा है राइट हो सकता है यहाँ से थोड़ा सा और नीचे आ जाए या फिर हो सकता है कि यहाँ से reject हो जाए तो यह चीज है तो इसको आप देखें and मैंने कल एक stock और share किया था last last में वो था आदित विरला fashion and retail तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखें देखें बहुत अच्छी company है मुझे जो personally लगता है कि इस stock में काफी अच्छा momentum हमको देखने को मिलना चाहिए आने वाले समय में तो इसका जो weekly chart है weekly chart भी positive है इस resistance line को आप mark करके रखें कहां गया यह resistance line daily chart के अंदर लगभग यह यह जो resistance line है अगर इसके उपर चला जाता है यह stock तो एक बहुत अच्छा movement आपको देखने को मिलेगा इस stock में आने वाले समय में ठीक है तो इस stock को अपने radar में रखें फिल्हाल अपने इसी level के आसपास time pass कर रहा है तो that's okay इतना तो बनता है stock के लिए because यहाँ पर जो फसे हुए लोग होंगे आप यह समझे कि यहाँ पर resistance के पास ही क्यों stock या तो वहाँ पर time pass करता है या फिर वहाँ से नीचे आता है वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो लोग फसे होंगे वो exit कर रहे होंगे इसलिए यहाँ से price नीचे आता है या फिर यहाँ पर time pass करता है तो वो absorb हो रहे हैं basically तो जो भी अगर कोई बड़ा player होगा वो या तो इसको absorb कर रहा होगा या फिर अगर seller यहाँ पर ज़्यादा हावी हो गया तो फिर वो यहाँ से stock को नीचे भी लेके जा सकता है तो इस stock पर नजर रखें simple था है आपको इस resistance line को mark करके रखना है आकाश जी ने question पूछा है sorry उन्होंने कुछ पूछा है कि sir मेरे trading rules follow नहीं हो पा रहे हैं कुछ solution बताएए क्या problem है आप बताएंगे तब तो आकाश क्या problem है आपको किस चीज में problem आ रही है trading rule क्या trading rule बनाया है आपने ठीक है क्या trading rule बनाया है आपने इसको आपको follow करना है तो आप कहाँ से है आकाश पहले ये बताएए ठीक है आपका अगर कुछ अगर आप मिलना चाहते हैं one to one आपके कोई problem है क्या issue है तो आप बता सकते हो one to one आके भी बात कर सकते हैं ठीक है तो ऐसे कोई problem नहीं है आप जो भी problem है आपको trading में वो आप बताएए ठीक है मैं उसका solution आपके लिए हो सकता है कोशिश करूँगा जो भी मेरे से हो सके जो भी मेरा knowledge है उसके basis पे राइट तो आप trading का जो rule है जो आपने बनाया है उसको आपको follow करना पड़ेगा because otherwise क्या होगा कि आपको loss जादा हो जाएगा तो यह चीज़ है आकाश आप मिलना चाहते है तो मिल भी सकते हो कोई problem नहीं है और जो भी आप rules क्या rules बनाया है आपने वो मैं सुनना चाहूँगा पहले उसके बाद ही कोई decision ले सकते है तो यह चीज़ है इस बीच में DK तेली जी ने join किया है आपका स्वागत है और विमल किशोर बरेट जी ने भी join किया है आपका स्वागत है तो यह चीज़ हैं आप लोग थोड़ा ध्यान देकर trading करें और ज्यादा F&O के पीछे ना जाए ज्यादा F&O के पीछे ना जाए अदरवाइस प्रॉब्लम हो सकता है तो बेटर है कि आप स्टॉक्स में ट्रेड करें स्टॉक्स में अपना सही पोजीशन बनाएं स्टॉक्स में कैसे हम लोग support कैसे resistance के बाद हमने की support के बाद support तूटता है तो exit कर लेते हैं breakout होता है तो buy करते हैं इस basic साज यह जो rule है ना इसको आपको follow करना है breakout होने के बाद buy करना है and आपको एक stop loss रखना है risk को manage करके चलना है और उसी के हिसाब से अपना position बनाना है तो यह चीज है तो इसको आप ध्यान से देखें and कैसे आप अपने resistance support के levels के importance थोड़ा समझाईए सिंपल है resistance कैसे create होता है resistance मतलब मैं बताऊं तो वो level जहां से seller हावी हो जाता है यानि कि वहाँ पर काफी सारे sellers जमा हो जाते है तो वहाँ से price जैसे कि यह nifty का chart है आप देखो इसको क्या बोलेंगे यह resistance है resistance क्यों है because यहाँ पर maximum sellers बैठे हुए है इन्होंने यहाँ से price को sell करना चालू किया and धिरे धिरे करके price को नीचे ले कर गए है अब जैसे कि देखे अब यहाँ पर यह क्या हो गया यह जो मैंने line बनाया है यह support हो गया तो अब support का कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर buyer बैठा हुआ है तो buyer बैठा है वो price को नीचे ले जाने नहीं चाहता कि price नीचे जाए ठीक अब उसके बाद मान लेते हैं price यहाँ से धिरे धिरे करके इस तरीके से यहाँ पर चला जाता है इसका मतलब क्या है कि भाई यहाँ से अब फिर से यह जो resistance है यहाँ पर अब फिर आपको भी quantity था sell करने के लिए वो बेच चुका है और buyer वो ज़्यादा quantity buy कर रहा है यहाँ कि मान लेते हैं कि यहाँ पर 100 quantity seller sell कर रहा है तो buyer जो है यहाँ से 110 quantity खरीद रहा है इसलिए यहाँ पर जो seller है वो absorb हो गया and buyer के buy करने से यह जो resistance है वो भी break हो गया अब यहाँ से आपको fresh momentum देखने को और मिलेगा तो यह simple सा concept है resistance मतलब जहाँ पर सबसे ज़्यादा sellers है and support मतलब जहाँ पर सबसे ज़्यादा buyers है simple सा concept है ओके अक्षा मैं आपका question का जो answer है वो दे पाया हूँ सही से तो नमन देवडा जी का एक और question है मैं उसको लेता हूँ तो नमन देवडा जी का question क्या है कि किर्लोसकर pneumatic उसके बाद है refex industries similar like coal India ओके फाइन लेट सी किर्लोसकर pneumatic ठीक है देखते हैं किर्लोसकर किर्लोसकर pneumatic वेरी गुड़ चार्ट वीकली चार्ट देखते हैं पहले इसका ओके यह तो जादा चार्ट नहीं है यह यह तो recently list हुआ है या फिर किसी company से जिसे company demurge होती है तो ऐसा कुछ ऐसा मेरे को लग रहा है एक बार इसका देख लेते हैं BAC में भी चार्ट अविलेबल है क्या हाँ BAC में चार्ट अविलेबल है फाइन फाइन ठीक है तो यह नॉर्मल हमारा स्टॉक है अगर आप इसका डेली चार्ट देखोगे तो यहाँ पर एक consolidation के बाद breakout दिखाई दे रहा है बहुत अच्छा stock है यह तो काफी अच्छा breakout यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो इस stock को नजर में रखना चाहिए आप लोग को किरलोस कर pneumatic यहाँ पर एक breakout होता हुआ दिखाई दे रहा है next stock जो है यह है Refix Industries इसको देखते हैं काफी stock I think volatile है यह मैंने past में देखा था बट लेट सी क्या है इसमें तो ठीक है इसमें भी कोई problem नहीं है stock नीचे से काफी भागा हुआ है तो दिरे दिरे चल रहा है not दिरे दिरे in fact speed से चल रहा है अगर मैं इसका daily chart देखूँ तो daily chart भी positive है immediate resistance अगर देखें तो immediate resistance बनता है लगभग 581 के levels का तो 581 का यह जो resistance है यह निकलेगा तब यहाँ पर fresh buying करना चाहिए अगर आपने किसी नीचे के level से buying किया है तो still कोई problem नहीं है यहाँ पर अगर मान लेते हैं यहाँ पर मुझे stop loss कोई पूछे तो stop loss लगभग यहाँ पर बनेगा एक stop loss जो मुझे दिखाई देता है secondly आप यह जो छोटा सा previous अगर यहाँ से आपको कुछ इसरी के से price action देखता है suppose कुछ ऐसा गया and वापस से ऐसे आया तो हम यहाँ पर फिर से यह बोल सकते हैं कि भाई हमको यहाँ से exit कर जाना चाहिए तो यहाँ से हमारा यह जो support होगा वो तूट जाएगा ठीक इसको आप line chart में देखो clear समझ में आएगा मैं क्या बोल रहे है नीचे आया and वापस से उपर गया यह जो support है फिर से निकल गया यानि कि support टूड गया तो हम यहाँ पर जो buying position है उसको exit कर लेंगे ठीक है तो फिलहाल के लिए यहाँ पर जो मेरा stop loss रहेगा वो रहेगा यह जो support का level है यह तो इसको देखें आप अच्छा चार्ट है बट फिलहाल कोई buying का यहाँ पर position नहीं है इस बीच में अक्षत ने join किया है thank you काफी सारे लोगों ने join किया है आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं आप सभी से request करूँगा कि please हमारा यह जो एक YouTube चैनल भी है सेम इसी नाम से tortoise traders के नाम से उसको आप join करें उस YouTube चैनल को join करें काफी सारे stocks, videos मैं वहाँ पर share करता रहता हूँ जो भी मुझे knowledge है उसके basis पर ठीक है and Sarwan जी ने भी join किया है आशीश, साहू जी ने join किया है सुदीप जी ने join किया है अक्षय जी ने thanks का है सर very well explained breakout and trade entry कैसे करते हैं सर प्लीज ये और बताइए जी जरूर इसको मैं clear कर देता हूँ अक्षय अक्षय जी का भी स्वागत है हिमाचु तिवारी जी का भी स्वागत है नरेन का भी स्वागत है and सिर्वन जी ने question पूछा है अमन कशप जी का भी स्वागत है BDL and Electra का कुछ बताइए न अच्छा ये question है BDL के उपर ये यार ये stock काफी भागा है बट आपने अगर सही जगा पर इसमें entry किया है न तो कोई आपको problem की बात नहीं है लेकिन अगर आपने इसको late से पकड़ा है यानि कि ये आपकी नजर में late से आया है या फिर आपने position बहुत late से बनाया है तो फिर वहाँ पर थोड़ा सा आपको अपना जो analysis है उसको सुधारना पड़ेगा राइट तो कुछ गलत कर रहे होंगे आप शायद इसलिए question आया है फिलहाल अगर मैं इसका immediate जो मैं अगर support देख रहा था line chart में तो ये जो support था ये तो तूट चुका है तो आप देखो कि यहाँ पर ये जो support था ये वाला ये तूट चुका है तो यहाँ से price नीचे आ चुका है तो अगर आपने किस level पर buy किया है ये important है सरवन जी तो आपको देखना पड़ेगा कि किस level पर आपने buying किया है तो ये चीज़ है इसको आप देखें अगर मैं इसका daily chart open करूँ तो daily chart में भी ये stock जो देखें क्या है लगतर आप देखो ये support जैसे मैंने अभी बताया daily chart का भी support है तो भी तूट चुका है तो यहाँ पर कोई फिलहाल buying का opportunity नहीं है और अगर आपका buying का position था तो वहाँ पर आपको stop loss ले लेना चाहिए था और अगर buying का level क्या था वो buying का level क्या था ये बहुत important है because अगर आपने इसको काफी उपर में लिया है suppose आपने इसको यहाँ कहीं पर लिया है 1600 से 1700 के around तो फिर वो गलत level था buying करने का देखो buying करेंगा ना किसी भी stock को buying करने का वज़ा होना चाहिए उसका कारण होना चाहिए अगर आप बेवज़ा किसी stock को buying कर रहे हैं तो वो wrong है गलत है ठीक है तो यह चीज़ है आपको इसको ध्यान से देखें ओलेक्टरा का भी question ले लेते हैं ओलेक्टरा ओलेक्टरा सॉरी ओलेक्टरा ओलेक्टरा ग्रीन टेक fine let's see ओके तो ओलेक्टरा ग्रीन टेक hello hello तो ओलेक्टरा ग्रीन टेक का भी जो चार्ट है वो थोड़ा सा negative दिखाई देता है नो नो थोड़ा सा एक मिनिट इसका जो weekly chart है उसको एक बार analyze कर लें तो एक बार weekly chart को देखो तो weekly chart positive है कोई problem नहीं उलेक्टरा ग्रीन टेक में इसका जो major trend है वो positive है कोई यहाँ पर problem मुझे दिखाई नहीं देता है तो यहाँ पर यह चीज है उसके बाद अब क्या करें अब जैसे कि आप यहाँ पर देख रहें 15 days के लिए कौन सा stock buy करें 15 days के लिए कौन सा stock buy करें यह तो यार बताना थोड़ा सा मुश्किल है तो इसके जगा पर आप यह देखें कि भाई कौन सा stock में breakout आ रहा है deep cheeks का यह question है बहुत बढ़ा question है यह ऐसा कुछ बताना मुश्किल है कि कौन सा stock 15 days के लिए buy करें जरूरी नहीं है कि वो stock भागेगा जरूरी नहीं है कि वो stock भागेगा हो सकता है रूप जाए तो इसलिए आपको क्या करना है कि आपको ऐसे stock identify करने है जहाँ पर breakout आ रहा है तो breakout आते हुए stock में वहाँ पर आपको buying करना है तो वो ज़्यादा important है तो आप इस तरीके से देखें कोई stock buy करना ने करना यह आपका decision रहता है मैं तो आपकी help करने के कोशिश कर रहा हूँ कि chart को किस तरीके से analyze किया जाए कैसे resistance and support को देख कर आप trade कर सकें तो और भी questions है चले देखते है अर्विन fashion यह पहला stock है इसको हम लोग देखते हैं बहुत अच्छा chart है इसका अर्विन fashion ओके तो इस stock पर मेरी भी नजर थी मैं इसको देखता हूँ आप लोग को share करता हूँ इस पर सबसे पहले क्या करना है इसका जो आप overall chart structure है इसको आप देखें weekly chart को देखें सबसे पहले weekly chart क्या बोल रहा है उसको observe करें weekly chart अगर भाग रहा है तब हम लोग हमको ऐसे ही stock में इसका मतलब यह है weekly chart अगर किसी भी stock का भाग रहा है मतलब उसमें momentum है daily chart open करना है और ऐसे ही stock के daily chart में आपको resistance and support को mark करना है यहाँ पर resistance क्या बनेगा यह क्या है यह level 610 का level इस resistance के उपर breakout कब हुआ कल हुआ और वहाँ से देखो जादा उपर नहीं गया है तो बिल्कुल यही तो level है buying करने का तो यही यही पर हमको ऐसे ही stock में opportunity खोज कर buy करना है तो देखे simple सी बात है अभी यह stock का potential है वो काफी upside दिखाई देता है विकाज इसका previous high था वो काफी उपर था आप लोग इसका chart देखना analysis करने की कोशिश करना तो यह जो resistance है यह break हुआ हमको यही पर buying करना है stop loss क्या रखना है stop loss रखना है simple तो बिल्कुल basic analysis है अभी भी यह stock कोई खास उपर नहीं गया तो buying का scenario अभी भी है इसमें उसके बाद next stock जो है वो है HCL tech वो भी देख लेते हैं HCL tech बहुत अच्छे-च्छे questions आ रहे हैं HCL tech इसको भी देख लेते हैं यह भी काफी बढ़ियां सा चार्ट है इसका overall chart structure positive है इसका आप यहाँ पर देखो simple सा resistance था resistance क्या था यह level इसके उपर चला गया है अब इसी level के आसपास यह जेखे आप last यानि कि इस candle में कल के दिन में breakout हुआ था वहाँ से कोई खास उपर गया नहीं है stock तो बिल्कुल buying का scenario बनता है यहाँ पर भी वाबाग बहुत बढ़िया stock है वाबाग हाँ बिल्कुल अच्छा एक मिनट वाबाग को देख लेते हैं पहले वाबाग वाबाग को मैंने काफी नीचे के level से जब यह stock breakout दे रहा था लगभग इन levels का यह जो line लगाया है मैंने इसका मैंने YouTube चैनल के अंदर वीडियो भी शेयर किया है आप लोग प्लीज उस वीडियो को जा के जरूर से देखें 9 years का breakout इस तरीके से मैंने एक उसका thumbnail बनाया है तो 9 साल के बाद इसमें breakout आ रहा था तब हम मैंने इस stock को identify किया था यह resistance का level है जो 23rd March 2015 का है यह breakout हमको कहाँ पर दिखाई दिया इस candle पे राइट तो हमको या फिर इस candle पे तो इन ही levels के आसपस हमको buying करना था अब अगर आप weekly chart के हिसाफ से देखेंगे तो stock काफी उपर निकल चुका है तो उस वीडियो को जा के देखें मैंने complete analysis आप लोगों के साथ उस वीडियो में share किया है तो आप लोग उस वीडियो को देखें काफी कुछ आपको वहाँ पर सीखने को मिलेगा इस stock के बारे में यानि कि कि किसी भी stock को कैसे analyze करते है वो चीज़ आपको सीखने को मिलेगा तो यह है HDFC Life and Bajaj FinServe यार HDFC Life I don't know कितना strong है इसका chart ओके ठीक है इसका भी chart positive है कोई problem नहीं है यह resistance के बाद ही हम लोग कुबाइंग करने का opportunity खोजना है simple है right next क्या है Bajaj FinServe यह तो strong है एक बार देख लेते है Bajaj FinServe right ठीक है देख लेते है Bajaj FinServe ओके तो I think यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या open करना है weekly chart open करना है right तो weekly chart open किये weekly chart open किये तो यहाँ पर देखे पहले से line मैंने लगा के रखा हुआ है यह previous resistance का line है अब यही resistance line support बनना चाहिए तो देखते हैं अगर यह green candle बना देता है यहाँ से तब हम यहाँ पर buying initiate करेंगे और stop loss रखेंगे इसी line का यानि कि अगर weekly closing basis पे यह stock rejection देता है तब हम यहाँ पर weekly closing basis पे buying करेंगे अगर आप daily closing के basis पे buying करना चाहते हैं तो आप इसको daily chart में convert कर दीजिए right कुछ इस तरीके से and daily chart में जब यह resistance break out होगा right यह resistance का level क्या है 2016 का 2016 का resistance जब break होगा तब हम यहाँ पर buying trade initiate करेंगे right otherwise तब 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 इसमें wait and watch करेंगे ज़्यादा better रहेगा तो हम लोग wait करेंगे से stock में 2016 का break out होने के लिए जब 2016 का break out होगा तब यहाँ पर हम लोग buying trade initiate करेंगे trading के perspective से ओके तो hope मैंने आपके सभी questions answer किये है नमन fresh buying कौन से level पर करनी चाहिए यह चीज fresh buying कौन से level पर करनी चाहिए फ्रेश बाइंग तभी करना चाहिए जब breakout हो रहा हो किसी भी stock में जब breakout हो रहा है ना तभी आपको fresh buy करना है otherwise नहीं करना है ठीक है simple है इस बीच में नाजीर जी ने जोइन किया है कैवर्त जी ने जोइन किया है अक्षाए जी का भी स्वागत है हमारे सॉरी अक्षाए जी ने फिर से गोशन पुछा है बट सर इस analysis में volume भी consider करनी चाहिए बिलको volume बहुत important चीज है जिसको आप देख सकते हो लेकिन कई बार क्या होता है ना price में breakout होता है लेकिन क्या होता है कि volume जो होता है वो दीरे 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 बढ़ रहा होता है तो वो volume को आप directly देखकर नहीं समझ पाओगे ना मैं समझ पाऊंगा ना कोई और समझ पाएगा तो इसलिए better है कि भाई आप ये देखें कि price action किस तरीके से काम कर रहा है उस stock में breakout हो रहा है तो आप ये मान कर चलो कि stock उपर बढ़ने वाला है या बढ़ने का potential रखता है ठीक है तो volume को देखो वो important है simple सा मैं मतलब मैंने ये देखा है कि अगर volume आपको breakout के पास मिल रहा है तो भी ठीक है अगर आपको breakout normal breakout भी होते हैं stocks में तो भी वो काफी अच्छा momentum देखने को मिलता है उन stocks में तो इसलिए जादा volume तभी देखें जब आप investing perspective से stock को देख रहे है trading perspective से volume उतना कुछ खास माइने नहीं रखता है especially जब आप stocks में कर रहे हों क्योंकि stocks में क्या होता है कि कई बार volume क्या होगा कि दीरे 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 बढ़ रहा होगा ठीक है क्योंकि जो बड़ा player है वो एक साथ बड़ा quantity शायद उठाना नहीं चाहता इसलिए वो दीरे दीरे करके quantity buy कर रहा है और वैसे ही वो लेकर जाएगा stock को उपर वो चाहता ही नहीं कि मेरा volume जो है वो दीखे लोगों को तो यह जो volumes के आप bars देख रहे हो न तो यह definitely यहाँ पर buying हुआ है but important चीज़ क्या है कि हो सकता है जो buyer है वो बड़े quantity से buying नहीं कर रहा है वो दीरे दीरे buy करेगा फिर उसके बाद stock को उपर लेकर जाएगा फिर वही जो buyer है वो दीरे दीरे अपने quantity को कम करेगा उससे क्या होगा stock का price नीचे आएगा उससे लोग डर जाएंगे exit कर देंगे फिर दीरे से stock को फिर से वो वही player buy करने लगेगा और breakout दिलाएगा तो जैसे ही यहाँ पर फिर से breakout होगा तो काफी बड़ी हाँ यहाँ यहाँ पर आपको buying trade initiative आप वहाँ पर कर सकते हो राइट इसलिए हमको volume को trading में उतना जादा ना देखें तो better रहेगा क्योंकि कई बार मैंने खुद देखा है personally volume ना भी हो रहा हो लेकिन breakout हो रहा हो अक्से जैश्वाल जी कभी स्वागत है हमारी स्टॉक market के live session में तो अब मैं एक आति स्टॉक और आप लोग को साथ share करता हूँ ठीक है एक दो स्टॉक से जो एक स्टॉक है जो अच्छा दिखाई देता है मुझे ठीक है तो उस स्टॉक को आप देख सकते हो तो उसको आप ध्यान से देखें राइट एंड उस पे अपनी नजर रखें ताकि अगर उस स्टॉक में जैसा कि अगर जैसे ABFRL में मैंने आप लोगों को बताया अगर ABFRL में भी अगर ABFRL में भी हमको वहाँ पर breakout दिखाई देता है तो हमको वहाँ पर buying trade initiate करने के बारे में आप सोच सकते हो तो ये चीज़ है एक स्टॉक जो मुझे अच्छा दिखाई देता है मैं कुछ दिन पहले उसको देख रहा था तो वो स्टॉक है blue dot तो वो स्टॉक है blue dot इस स्टॉक को आप नजर में रखें स्टॉक का नाम है blue dot blue dot को आप देखें यहाँ पर हो सकता है काफी अच्छा momentum आपको देखने को मिले blue dot इस स्टॉक को आप दिखान में रखें इसको मैं trading perspective से नहीं बोल रहा हूँ आपको आप यहाँ पर थोड़ा सा बड़े time frame को देखें weekly chart को देखें अभी जैसे कि इन्होंने question कुछा अक्षय जी ने तो वहाँ पर क्या हुआ कि volume जैसे कि आप बात करतें तो volume यहाँ पर देखें काफी जबर जबर्यस volume हुआ है तो यह volume होने के बाद price तो कुछ खास उपर नहीं गया है तो price जब उपर जाएगा ठीक है तब आप यहाँ पर breakout जब यह होगा यह level का breakout होगा तब आप यहाँ पर buying करने के बारे में इस stock को सोच सकते रहे तो breakout का level क्या है यह जो है 9300 का level तो blue dart इस stock को आप नजर में रखें और काफी जबरजस्त यहाँ पर volume हुआ है जैसा कि अभी अक्षै ने पूछा था क्या trading में volume को देख सकते हैं बेटर रहेगा आप उसको investing में देखें तो इसलिए मैंने यहाँ पर weekly chart को open किया है इस stock को आप नजर में जरूर रखें breakout का level है इस stock का 9200 यहाँ पर भी बहुत जबरजस्त volume नीचे में हुआ है बट breakout नहीं आया है तो breakout पे नजर रखें breakout कब होगा 9300 रुपीज के उपर तब यहाँ पर एक बड़ा momentum आपको शायद देखने को मिल जा इस stock में investing perspective से इस stock को आप देख सकते हो अगर breakout होता है तब यहाँ पर एक अच्छा momentum आपको देखने को मिलेगा तो आज का यह live session यहीं पर खतम करते हैं कल भी हम लोग लगबग कोशिच करेंगे अगर 11 बज़े live हो सके अगर 11 बज़े live नहीं होते हैं तो लगबग 12 बज़े एक बज़े हम लोग live करेंगे तो यह चीज़ मैं आपको update कर दूँगा लगबग 1 बज़े के राओं जैसे आज किये वैसे हम लोग कल भी live करने के कोशिच करेंगे अगर time 11 बज़े हुआ तो कोशिच करेंगे 11 बज़े करने का स्टॉक्स पर अपनी नजर रखें बहुत अच्छा चार्ट मुझे दिखाई देता है तो आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद हमारे स्टॉक मार्केट के live session में जुड़ने के लिए थैंक यू, have a nice day